Anand L Rai ने superhit franchise Tannu weds Manu के तीसरे पार्ट को लेकर बड़ा अपडेट शेयर किया है, जिसके बाद फैंस सुपर लेवल पर एक्साइटेड हो गए हैं। तो फिल्म को लेकर डायरेक्टर साहब ने क्या कुछ कहा है, Tannu weds Manu part three किस दिन फ्लोर पर जाएगी, फिल्म के स्क्रिप्ट पर कितना काम हो गया है और इसे कब तक रिलीज किया जा सकता है, आइए जानते हैं कि आनंद एल राय ने फिल्म के बारे में कैसा अपडेट शेयर किया है। जी हां, आनंद एल राय के डायरेक्शन में बनी फिल्म Tannu Weds Manu को साल दो हज़ार ग्यारह में रिलीज किया गया था। इस फिल्म की सक्सेस के बाद निर्माताओं को इसका सीक्वल बनाने में लगभग चार साल लग गए थे। फिल्म में कंगना रनौत और R Madhavan की फ्रेश जोड़ी को ऑन स्क्रीन दिखाया गया था, जो कि लोगों ने खूब पसंद किया। लगभग नौ सालों के बाद इस फिल्म के तीसरे पार्ट को लेकर एक बड़ी गॉसिप सामने आई है। सुनने में आ रहा है कि आनंद एल राय ने फिल्म Tannu Weds Mannu थ्री को बनाने की तैयारियां शुरू कर दी है। जी हाँ, Tannu Weds Mannu थ्री को लेकर जब आनंद एल राय से सवाल किया गया तो उन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स से बात करते हुए कहा, हम इस समय स्टोरी पर काम कर रहे हैं। आनंद एल रॉय ने इस बारे में ज्यादा जानकारी नहीं दी, लेकिन उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि आने वाले समय फिल्म के तीसरे पार्ट के बनने की पूरी पॉसिबिलिटी है। हालांकि आनंद एल राय ने ये साफ नहीं किया कि फिल्म को कब तक फ्लोर पर लाया जा सकता है, अभी स्क्रिप्टिंग पर कितना काम हो गया है, फिल्म की कहानी कंगना और R Madhavan ने सुन ली है या नहीं और फिल्म को किस ईयर में रिलीज किया जा सकता है। फिलहाल आनंद एल राय ने इस पर कुछ भी खुलासा नहीं किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Tannu Weds Manu के पिछले दोनों पार्ट हिट रही हैं और फैंस लगातार इसके तीसरे पार्ट की डिमांड करते रहे हैं। लेकिन अब जब फैंस को, पब्लिक को ये पता चल गया कि फिल्म की कहानी पर काम चल रहा है, तो दर्शक अब सुपर लेवल पर एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। खैर, बता दें कि आनंद एल राय इन दिनों अपनी नई फिल्म तेरे इश्क में की शूटिंग में बिजी हैं, इसीलिए अभी Tannu Weds Mannu थ्री को फ्लोर पर लाना मुमकिन नहीं है। वहीं दूसरी ओर Kangana Ranaut upcoming film Emergency को लेकर चर्चा में बनी हुई है। यह फिल्म छह सितंबर को रिलीज होने वाली है। ऐसे में स्टार कास्ट की डेट्स वगैरह सब मैच हो जाएगा, उसके बाद ही फिल्म को फ्लोर पर लाया जा सकता है। फिलहाल के लिए ये खबर ही फैंस के लिए बड़ी गुड न्यूज है। भला आप बताइए, Tannu Weds Mannu part three को देखने के लिए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं और पिछले दोनों पार्ट में से किसकी कहानी आपको सबसे ज्यादा पसंद आई थी, बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।